सौरभ, जरा नीतीश का रंग, तेजस्वी का रंग कैसा नजर आ रहा है आपको होली के मौके पर? क्योंकि काफी अहम है। नीतीश तो कह रहे हैं कि वो तो सूत्रधार बनने चाह रहे हैं विपक्षी एकजुटता के। किस तरह से देख रहे हैं आप 2023 और 2024 लोकसभा चुनाव को?
कुमार की कर रहे हैं तो नीतीश कुमार ने दो बातें कही है जो काफी महत्वपूर्ण है। पहली बात उन्होंने कही है कि अगर देश में विपक्ष एक साथ हो जाए, अगर एक साथ आ जाए, एक मंच पे आ जाए, तो निश्चित तौर पर BJP को हम सौ से नीचे लाकर खड़ा कर देंगे। दूसरी बात, नीतीश कुमार ने चेतावनी देते हुए विपक्ष को यह भी कहा है कि अगर सभी विपक्ष एक मंच पर नहीं आएंगे तो BJP को हराना 2024 में नामुमकिन है। निश्चित तौर पर और इसके अलावा नीतीश कुमार ने एक चीज और भी क्लियर कर दिया है कि 2024 के लिए उनके मन में कोई व्यक्तिगत मंशा नहीं है, यानी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार वो नहीं है, बस उनकी एक ही मंशा है कि सारे विपक्षी पार्टियां जो है वो एक मंच पर आ जाए। तो निश्चित तौर पर नीतीश कुमार इसके लिए काफी मेहनत भी कर रहे हैं, तमाम विपक्षी पार्टी के नेताओं से उन्होंने मुलाकात भी की है और आपने देखा होगा कि दो बार उन्होंने मंच पर यह भी कहा है कि हम लोग तैयार बैठे हुए हैं, हम लोग एक साथ आने के लिए बेचैन है। पहल कांग्रेस को करना पड़ेगा क्योंकि कांग्रेस बड़ी पार्टी है और हम चाहते हैं कि विपक्ष की अगुवाई कांग्रेस पार्टी करे। तो निश्चित तौर पर गेंद जो है वह कांग्रेस पार्टी के पाले में है, क्योंकि अधिवेशन जो भी कांग्रेस का जो हुआ था वहां से भी कोई नतीजा नहीं आया। यानी नीतीश कुमार ने जो ऑफर दिया था अभी तक कांग्रेस ने अपने, अपना जो रुख है उसको साफ नहीं किया है। तो निश्चित तौर पर नीतीश कुमार का कहना है कि अगर विपक्षी पार्टी एक मंच पर 2024 में नहीं आएंगे तो BJP को हराना नामुमकिन है। तो आप देख रहे हैं कि नीतीश कुमार लगातार मेहनत भी कर रहे हैं, लालू प्रसाद यादव भी काफी मेहनत कर रहे हैं, लोगों को फोन कर रहे हैं। और सबसे अच्छी बात यह है कि लालू प्रसाद यादव भी अब सिंगापुर से दिल्ली आ चुके हैं, कुछ ही कुछ महीनों के बाद वो पटना भी आएंगे। तो निश्चित तौर पर एक जब से बिहार में महागठबंधन की सरकार बनी है तब से एक विपक्षी एकता का माहौल जरूर बना है। लेकिन दूसरी तरफ अगर BJP की बात करें तो BJP भी लगातार बिहार में अपना जो कुनबा है उसको बढ़ाने की कोशिश में लगी हुई है। आप देखे होंगे कि आरसीपी सिंह जदयू से अलग हो गए और ये कहा जा रहा है कि 2024 में वो BJP के साथ जाएंगे। उपेंद्र कुशवाहा जो जदयू के एक बड़े चेहरे थे वो भी अब नीतीश कुमार से अलग हो चुके हैं और ये तय माना जा रहा है कि 2024 में वो BJP के साथ गठबंधन करेंगे। इसके अलावा मुकेश सहनी की बात करें, मुकेश सहनी का के जो सुर हैं वो भी अब बदल गए हैं, उनके सुर अब BJP से मिलने लगे हैं।
ठीक है,
इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूंगा कि पूर्णिया में जब महागठबंधन की महारैली हुई थी उस समय भी नीतीश कुमार ने कहा था कि BJP अब डोरे डाल रही है जीतन राम मांझी पर, और उन्होंने कहा था विश्वास में लिया था जीतन राम मांझी को और उन्होंने कहा था कि आपकी मांगे जो अभी तक नहीं पूरी हुई है वो आगे पूरी हो जाएगी। तो निश्चित तौर पर BJP अपना कुनबा बिहार में बढ़ाना चाहती है, क्योंकि BJP को पता है कि अगर महागठबंधन एक साथ लड़ी तो 2024 में उसका नुकसान होना तय है। जी।
बिल्कुल।